Hello and welcome back everyone. जैसा कि लास्ट सेशन में हम लोगों ने देखा था कि आपकी जो आईएम है, Instant Messaging है, वो दो तरीके से हम लोग कर सकते हैं, एप्लीकेशन बेस और वेब बेस। एप्लीकेशन बेस जो आपका Instant Messaging होता है उसमें आपको एप्लीकेशन या फिर सॉफ्टवेयर कहें या फिर टूल कहें, उसको आपको डाउनलोड करना पड़ता है, देन आप उसको इंस्टॉल करते हैं एंड फर्दर आप उसमें लॉगिन होके कम्युनिकेट कर पाते हैं, कन्वर्सेशन कर पाते हैं अपने कॉन्टैक्ट लिस्ट से। एंड जो वेब बेस्ड एप्लीकेशंस होती हैं, वेब बेस्ड सर्विस होती है, उसमें आपको डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं होती है। आपके पास ब्राउज़र होना चाहिए, इंटरनेट ब्राउज़र, वो आपका गूगल क्रोम हो सकता है, फायरफॉक्स हो सकता है, जो भी ब्राउज़र आप यूज कर रहे हैं उस ब्राउज़र पे रेस्पेक्टिव वेबसाइट पे जाते हैं और उस वेबसाइट पे आप लॉगिन करते हैं और अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट से कन्वर्सेशन कर पाते हैं, मैसेजिंग कर पाते हैं। सो, बात करते हैं आज जो Google Talk मैंने बताया था कि Google Talk जो फैसिलिटी है वो आप डाउनलोड करके यूज कर सकते हो। दूसरा इसका वेब वर्जन जो होता है उस वो जीमेल पे आप लॉगिन करके भी कर सकते हैं। तो हम बात करने वाले हैं अभी Google Talk के बारे में। लास्ट टाइम मैंने बताया था कि किस तरीके से आप उसको अपलोड डाउनलोड कर सकते हैं और लॉन्च करते हैं नए उस एप्लीकेशन को, या तो उसे शॉर्ट शॉर्टकट आइकन पे डबल क्लिक करके या फिर प्रोग्राम्स में जाके, और लेटेस्ट विंडो आप पर यूज कर रहे हैं तो सर्च में Google Talk लिख के भी आप उसको सर्च कर सकते हैं। उससे Google Talk की जो मेन विंडो है वो आपकी अपीयर हो जाती है। उसके अंदर फर्दर आप जो चेंजेस करते हैं या कुछ आप जो भी कॉन्टैक्ट लिस्ट आपको शो होती है उसके जो इंटरफेस उसका जो नज़र आता है उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं। नाउ अगर आप नए यूज़र हैं तो प्लेलिस्ट हमारी ज़रूर विजिट कीजिए, वहाँ पे सारे वीडियो हमारे कैटेगराइज हैं सब्जेक्ट वाइज और क्लास वाइज, तो आपको स्टडी करने में आसानी होगी। आज का जो हमारा टॉपिक है chatting with a contact Google Talk, यानी कि Google Talk पे जो आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट होती है, जो आपके फ्रेंड्स होते हैं, उनसे आप कैसे बात कर सकते हैं उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। नाउ होगा क्या, जब आप लॉगिन करते हैं, जब आप Google Talk को ओपन करते हैं, सॉफ्टवेयर आपने डाउनलोड कर लिया, इंस्टॉल कर लिया, फर्दर जब आप ओपन करते हैं तो कुछ ऐसी विंडो आपको नज़र आती है। यहाँ पे इस विंडो में जो यहाँ पे डेमो लर्न है ये आपकी आईडी है, यानी कि आपने इस आईडी से लॉगिन कर रखा है, और ये जो नीचे आपको शो होता है ये आपके फ्रेंड्स की आईडीज होती हैं। ओके, नए फ्रेंड को ऐड करना है उसकी ईमेल आईडी से, तो आप इस ऐड बटन पे क्लिक करके नए फ्रेंड को भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, नए क्लासमेट को या अपने दोस्त को यहाँ से ऐड कर सकते हैं। नाउ जो कॉन्टैक्ट लिस्ट के कैंडिडेट्स हैं उनमें से जो लॉगिन रहते हैं यानी कि ऑलरेडी ऑनलाइन हैं, उनके नाम के सामने ये जो ग्रीन डॉट आपको दिखाई दे रहा है ये शो करता है ऑनलाइन विजिबिलिटी, यानी कि वो ऑनलाइन है या नहीं है आपका फ्रेंड, वो डिपेंड करेगा कि आपका ये ग्रीन लाइट ऑन है या नहीं है। अगर वो ऑनलाइन है, यानी कि इंटरनेट एक्सेस कर रहा है, तो यहाँ पे आपको ग्रीन डॉट दिखाई देगा उसके नाम के सामने, जो इंडिकेट करता है, ये ग्रीन डॉट इंडिकेट करता है कि जो पर्सन है आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में वो ऑनलाइन है। ओके, इससे आपको पता चल जाता है। आप उसके नाम पे डबल क्लिक करके उससे बातें करना शुरू कर सकते हैं, कन्वर्सेशन शुरू कर सकते हैं, ठीक है, बातें मैसेजिंग कर सकते हैं, ओके, फाइल भेज सकते हैं। जहाँ जैसे यहाँ पे लर्न डेमो टू जो है वो ऑनलाइन है, तो आप इस पर डबल क्लिक कीजिए। जैसे ही आप डबल क्लिक करेंगे, देखिए इस तरीके की विंडो आपके सामने आ जाएगी। ये आपने डबल क्लिक किया तो आपके फ्रेंड की नई विंडो ओपन हो गई और उसमें आप यहाँ पे टेक्स्ट लिखेंगे और जो टेक्स्ट लिख के एंटर करेंगे वो टेक्स्ट का, वो टेक्स्ट आपका as a reply demo one जो है ये आपने लिखा वो मैसेजेज है और ये आपके फ्रेंड ने जो रिप्लाई किया वो मैसेजेज है। होप इसमें कोई आप लोगों को डाउट नहीं होगा, क्योंकि ये रोज़ आप यूज़ करते हो व्हाट्सएप पे। इस तरीके से आपका कन्वर्सेशन होता है। जैसे आप व्हाट्सएप पे करते हो सिमिलर मैनर में यहाँ पे Google Talk पे भी आप कॉल भी कर सकते हो, वॉइस मैसेज भी भेज सकते हो, right. Now exam point of view से क्वेश्चन जो आता है वो यहाँ पे है, जो एग्ज़ाम में पूछे जाने वाला क्वेश्चन है इम्पोर्टेंट वन, वो ये है कि what are the general rules and etiquettes to followed while Chatting, कि जब हम चैट करते हैं तो हमें किस तरीके के रूल्स फॉलो कर, और ये रूल्स वही हैं जो आपके ईमेल पे भी इम्प्लीमेंट होते हैं। तो यानी Chatting करते टाइम आपको जो रूल्स एंड एटिकेट्स फॉलो करना है या फिर मेल करते टाइम जो रूल्स एंड एटिकेट्स फॉलो करना है वो आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो आपको क्या करना चाहिए, देखिए आप इनको नोट कर लें, नोट्स बना लें इनके, ओके, एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं। पहली चीज़ आपको जो ध्यान रखनी है, message should be short and to the point. ऐसा नहीं है आप कहानियाँ लिख रहे हो, क्योंकि जो आप जिसको मैसेज भेज रहे हो वो आपका इंटरेस्टेड नहीं रहेगा। अगर आप इस तरीके से बड़े-बड़े कोटेशन लिख के भेजोगे तो आपका जो शॉर्ट है, जो मैसेज है सॉरी, वो बिल्कुल शॉर्ट होना चाहिए, टू द पॉइंट होना चाहिए, सच दैट आपके रिसिपेंट आपसे कनेक्टेड रह सकें। Always introduce yourself by name if your screen name doesn't reflect it. अगर स्क्रीन नेम से आपका नाम नहीं पता चल रहा है तो आप अपना नाम ज़रूर बताइए अपने फ्रेंड को, अगर आप कन्वर्सेशन स्टार्ट कर रहे हैं तो। यहाँ जहाँ यहाँ पे जैसे डेमो था तो डेमो से रिफ्लेक्ट नहीं हो रहा है तो आपको नाम बताना चाहिए कि I am so and so candidate of your class. Okay, always ask if the other person has time to chat first. हमेशा ये स्टार्ट जब चैट करते हैं तो ये ज़रूर पूछ लें कि आपका फ्रेंड जो है वो फ्री है या नहीं है। ऐसा नहीं है वो बिजी है और आप उसको मैसेजेस भेजे जा रहे हैं, दैट मीन्स आपका कम्युनिकेशन इफेक्टिव नहीं होगा और आपका कन्वर्सेशन जो है कंप्लीट भी नहीं होगा, कहीं ना कहीं आप जाके स्टॉप हो जाओगे। ओके, वो आपका रिप्लाई करना बंद कर देगा। ओके, सो हमेशा अगर कैंडिडेट फ्री है देन आप कन्वर्सेशन स्टार्ट करें।
In a business environment know exactly what you want to discuss. अगर बिजनेस रिलेटेड आप कोई चैट कर रहे हैं तो हमेशा ये ध्यान रखें कि आपका डिस्कशन जो आपकी रिक्वायरमेंट है उस पर ही हो। Try your message in upper case is extremely rude. Capital letters में मैसेजेज ना लिखें, एक अच्छा कम्युनिकेशन कहलाता है अगर आप स्मॉल लेटर्स में लिखते हैं अपना मैसेज। कैपिटल लेटर्स में हमेशा रूड लगता है message. Okay, give the people time to respond. ऐसा नहीं है आप क्वेश्चन पे क्वेश्चन पूछे जा रहे हो और आपका जो रेसिपेंट है, आपका जो दोस्त है, वो आपके क्वेश्चंस पढ़े जा रहा है, रिप्लाई करने से पहले आप नया क्वेश्चन पुट कर देते हो। इससे लगता है कि आप उसको इंटरोगेट कर रहे हो और ऐसा नहीं करना चाहिए। आपको हमेशा टाइम देना चाहिए। अगर आपने कोई क्वेश्चन पूछा है तो उसको रीड करने के बाद उसके रिप्लाई का वेट भी करना चाहिए, right. Wherever possible give a person your communicating with your undivided attention. अगर जिससे आप बात कर रहे हो तो उसको आप अटेंशन दें, उसकी बात का को अहमियत दें, ये ज़रूरी है। ऐसा नहीं है एक साथ आप दस लोगों के साथ चैट कर रहे हो, एक का चैट भूल गए हो कि उसने कब आपसे कुछ पूछा था, तो उससे क्या होता है आप सबसे कनेक्टेड नहीं रह पाते हैं। तो बेटर है कि आप जिससे कम्युनिकेट कर रहे हैं एटलीस्ट उसको अटेंशन ज़रूर दें। It is important to properly end an I M conversation. हमेशा जब भी कन्वर्सेशन ख़त्म होता है तो बिल्कुल थैंक यू मैसेज के साथ कन्वर्सेशन को फिनिश करें, यानी कि जो रिसिपेंट है उसको भी लगना चाहिए कि now we are enough to communicate और आपका जो कम्युनिकेशन है वो फिनिश हो गया है। ओके, कुछ ऐसा लास्ट में ना लिखें कि वो आपके उस क्वेश्चन पे बार बार कुछ ना कुछ नया रिप्लाई करता रहे। ओके, आप एक प्रॉपर वे में, एक प्रॉपर चैनल में अपनी कन्वर्सेशन को फिनिश करें। ओके, नाउ ये तो बात होगी हमारी Google Talk की कि Google Talk पे आपको क्या करना है, और ये सारे एटिक्वेट्स और रूल्स आपको मेल करते हैं तो मेल में भी आपको याद रखने, ध्यान रखने हैं कि ये चीज़ें हमें मेंटेन करनी है। ओके, नाउ बात करूँ अगर Chatting ऑन जीमेल, जीमेल पे भी आप चैट कर सकते हो जैसे Google Talk पे कर रहे हो, और उसके लिए आपको करना क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल आपका जीमेल आईडी अकाउंट होना चाहिए आपका, और जैसा आपने वहाँ पे लॉगिन किया था Google Talk के अंदर जीमेल आईडी से, यहाँ भी आपको क्या करना है, कॉन्टैक्ट जो लिस्ट आपकी जीमेल अकाउंट पे और ब्राउज़र पे जीमेल अकाउंट ओपन करें और उसमें लॉगिन कर लें। जैसे ही आप लॉगिन कर लेते हैं तो प्रोसीजर सेम होता है। यहाँ पे आपको जो विंडो नज़र आती है आपकी, जैसे यहाँ पे फायरफॉक्स में ओपन किया है, राइट हैंड साइड में आपके इनबॉक्स होता है, यानी कि मेल आते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे आपका कंपोज का मेल का ऑप्शन होता है। कंपोज मेल से हम नई मेल भेज सकते हैं, और नीचे कुछ फोल्डर्स बने होते हैं जो स्पेसिफाई कर देते हैं आपके, आप अपने जो मेल्स हैं उनको अलग-अलग कैटेगराइज यहाँ पे कर सकते हैं। और लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पे नीचे कॉर्नर में आपके पास ऑप्शन होता है जो Google Talk में हम बात कर रहे थे उसी तरीके से अगर आपको मैसेजिंग करनी है, जीमेल पे चैट करना है, तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन होता है। यानी कि आप इस लेफ्ट बॉटम कॉर्नर पे देखेंगे, यहाँ पे आपकी मेल आईडी शो होगी और नीचे आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट होगी, फ्रेंड्स की लिस्ट होगी, और जो फ्रेंड आपका ऑनलाइन होगा उसके सामने ग्रीन डॉट आपको नज़र आएगा। आप उस पर डबल क्लिक करके उससे कन्वर्सेशन करते हैं। जैसे ही डबल क्लिक करते हैं तो देखिए इस तरीके से उसी मेल आईडी के अंदर ही, जीमेल आईडी के अंदर एक नया डायलॉग बॉक्स आ जाता है, उसमें आप कन्वर्सेशन कर सकते हैं, बातें कर सकते हैं। यहाँ भी आपके पास कॉल का भी ऑप्शन होता है, वीडियो का भी ऑप्शन होता है, ठीक है। आप अपने दोस्त के साथ ऑडियो और वीडियो के थ्रू चैट कर सकते हैं। ये तो बात जीमेल की। इन अ सिमिलर मैनर आप याहू से भी चैट कर सकते हैं। yahoo messenger जो मैं बता रहा था आपको, yahoo messenger आपको डाउनलोड करना पड़ता है, आप उसको डाउनलोड कर लें। यहाँ पे जो यूआरएल दिया हुआ आपको, ठीक है, यहाँ पे इस यूआरएल पे जाके, इस वेबसाइट पे जाके आप इस yahoo messenger को डाउनलोड कर लें और अपनी जो याहू आईडी है उससे इसमें लॉगिन कर लें। लॉगिन करने के बाद में आपके पास कॉन्टैक्ट लिस्ट आपको नज़र आ जाती है, आपके दोस्तों के नाम वहाँ पे नज़र आएंगे, उन पे डबल क्लिक करके आप उनको, अ, उनसे कन्वर्सेशन करते हैं और साथ ही नए कैंडिडेट को इनवाइट करने के लिए उसको कॉन्टैक्ट लिस्ट में ऐड का ऑप्शन होता है, वहाँ से आप उसको इनविटेशन भी सेंड कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि अदर देन yahoo messenger की मेल आईडी वाले कैंडिडेट से आपको बात करना है, यानी कि हॉटमेल जीमेल वाले लोगों से yahoo messenger पे बात करना है, तो यहाँ पे इंपोर्ट का ऑप्शन होता है, इंपोर्ट योर कॉन्टैक्ट, उस पर जाके आप अपनी अदर आईडी से के फ्रेंड जो हैं हॉटमेल जीमेल, उनका भी ऑप्शन होता है, उनको इंपोर्ट कर सकते हो और वहाँ से आप उनसे कम्युनिकेट कर सकते हो। तो ये कुछ ऑप्शंस आपको अवेलेबल होते हैं yahoo messenger के अंदर, जिसके थ्रू आप Instant Messaging कर सकते हैं, यानी कि Chatting कर सकते हैं, कन्वर्सेशन कर सकते हैं। Okay, you can also try using other services, जैसा कि एम एस एन है, रेडिफ है, सिफी है, ये अदर ऑप्शंस हैं, इनके सॉफ्टवेयर आप डाउनलोड करके इनका भी यूज कर सकते हो Instant Messaging के लिए, यानी Chatting के लिए। ओके, सो ये सेशन यहाँ पे फिनिश हो जाता है। होप कि आपको समझ आया होगा और अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ, सच दैट मैक्सिमम स्टूडेंट्स को इसका बेनिफिट मिले। एंड अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, सच दैट इसका नोटिफिकेशन जैसे वीडियो अपलोड हो आपको मिल जाए। Thank you.